दोस्त, अगर आपकी उम्र 12 से लेकर 30 साल तक में है और आपका गोल है लंबे समय तक ब्रह्मचर्य पालन करने का तो जो भी हो जाए, कुछ गलतियों से आपको हमेशा सावधान रहना है। खास करके सुबह के वक्त इन चीजों को करने पर ब्रह्मचर्य कंटिन्यू रखना असंभव हो जाता है। और ये हजारों लड़कों के अनुभव को पढ़कर उनकी दिनचर्या को अच्छे से समझकर इस वीडियो को आपके लिए लाया गया है, ताकि आप इन सारी गलतियों से दूर रहकर एक ओजस्वी इंसान बन सकें। तो बिना कोई समय गवाए सीधा पॉइंट पर आते हैं। पहली मिस्टेक है जल्दबाजी के साथ अपने दिन की शुरुआत करना। ये उम्मीद कि मेरा काम सबसे पहले और अभी इस वक्त होना चाहिए, इससे आपके भीतर स्ट्रेस पैदा होता है और यही आपकी मानसिक ऊर्जा को नीचे गिरा देती है और इसी जल्दबाजी से गलतियां अधिक होती है। आप रिएक्टिव मोड पर चले जाते हो, हर वक्त चिंता में रहने की आदत पड़ जाती है। तो इस गलती को ठीक करने का उपाय है सुबह जल्दी तीन से चार बजे तक में उठकर आराम से सारे काम पूरे करना। इससे आप पूरे दिन ज्यादा ऊर्जावान फील करेंगे और स्ट्रेस भी नहीं होगा। सब काम पूरे होंगे, दिन अच्छे से बीतेगा, तो पल भर के मजे में आप जाना भी नहीं चाहेंगे। इससे आगे बढ़ते हुए दूसरी गलती है अपने गोल्स को ना लिखना। जिस एनर्जी को आप बचा रहे हैं उसको कैसे लगाना है, कहाँ लगाना है, ये समझे। पांच मिनट निकालकर आज जो भी छोटे बड़े काम हैं वो सब लिख लें। इसके बाद आपका दिमाग एकदम क्लियर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर कि कौन से दो बड़े लॉन्ग टर्म गोल्स हैं जिन पर काम करने से आपको अंदर से संतुष्टि होगी, और साथ में ऐसे दो छोटे गोल्स जिन्हें पूरा करके आपको लगे कि हाँ, आज मैं कल से बेहतर हुआ। इन चार गोल्स को ऊपर लिखकर इनके साथ ही अपने दिन की शुरुआत करें। ऐसा करके आप अपनी एनर्जी को एक सही दिशा दे सकते हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी गलती जो युवा अक्सर करते हैं वो है नींद खुलने के बाद भी बिस्तर पे लेटे रहना, मोबाइल चलाना। ध्यान रखना, सुबह सबसे पहले दिमाग को जो इन्फॉर्मेशन आप देते हैं उसका असर पूरे दिन रहता है। सोचो दिन अभी शुरू भी नहीं हुआ और किसी लड़के ने सुबह सुबह ही अपना ब्रह्मचर्य नष्ट कर दिया तो उसके दिन की क्या हालत होगी। अब इस गलती से बाहर आने के लिए कल जैसे ही आंख खुले बिस्तर छोड़ दें, भूल जाएं किसका मैसेज आया है किसका नहीं। पानी पीकर फ्रेश हो लें और पूरे शरीर की स्ट्रेचिंग कर सुबह सुबह ही नहा लें। अगर दिन की शुरुआत इस तरह अच्छे से हुई है तो मोमेंटम आप पूरे दिन बनाकर रख पाते हैं। बस इसमें एक गलती आपको होने नहीं देनी है, वो है रिफाइंड शुगर और कार्ब्स खाकर दिन शुरू करना। जैसे चाय, कॉफी, सफेद ब्रेड, चाउमीन, पास्ता, बिस्किट्स, ये सब एकदम से ब्लड शुगर को बढ़ाता है, जिसे बैलेंस करने के लिए शरीर इंसुलिन रिलीज करेगा। लेकिन इसके साथ ही एड्रेनलिन, कॉर्टिसोल जैसे स्ट्रेस हार्मोन्स भी रिलीज होते हैं, जिसका सीधा असर आपकी नींद की क्वालिटी पर पड़ेगा। तो सुबह की शुरुआत स्प्राउट से करें या फिर ऐसा सात्विक भोजन जिसमें कॉम्प्लेक्स कार्ब्स, प्रोटीन, विटामिन्स और हेल्दी फैट्स हो, जिससे शरीर में ओजस का विकास हो, आप शारीरिक और मानसिक दोनों लेवल से ऊर्जावान बने। और मित्र, ब्रह्मचर्य को लेकर आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। हमने आपकी सुविधा के लिए बेस्ट ब्रह्मचर्य किताब का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप देख सकते हैं। ख्याल रखिएगा अपना, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।